Hello friends, this is Shashank Agrawal और आज हम फिर से लेकर आए हैं नई वीडियो और ये फिर अध्याय सेकंड का समापन है। तो शुरू करते हैं फिर। देखिए, सबसे पहले अब तक हमने क्या जाना। सबसे पहले हमने जाना ब्रह्म मुहूर्त में जागना, उसके बाद हमने मलमूत्र का त्याग किया, शौच आदि विधि, उसके बाद दतवन विधि, उसके बाद अंजन विधि, उसके बाद नस्य विधि, उसके बाद गंडूस आदि का धारण, उसके बाद धूम्रपान तांबुल, उसके बाद अभ्यंग, अभ्यंग का निषेध वगैरह, उपटन वगैरह हमने ये सब पढ़ा। अब हम पढ़ेंगे भोजन आदि कर्तव्य। स्नान पढ़ा, स्नान कैसा होता है? दीपन होता है, यानी कि अग्नि, जठराग्नि प्रदीप्त करता है, ठीक है। स्नान और क्या करता है? बलवर्धक है, वीर्यवर्धक है, ठीक है। अब स्नान के बाद हम क्या पढ़ेंगे? भोजन आदि कर्तव्य, यानी कि भोजन कब करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, कब नहीं करना चाहिए, कहाँ करना चाहिए, ये सब हमको भोजन आदि कर्तव्य में पढ़ना है। देखिए, स्नान कर लेने के बाद, नहाने धोने के बाद, पहले किए हुए भोजन के पच जाने के बाद, यानी कि ये नहीं कि अभी रात का खाना पचा नहीं है, लग रहा है क्या कहते हैं कि थोड़ा पेट भरा भरा सा है, क्या कहते हैं जी घबरा रहा है तब भी खाते जा रहे हो, नहीं। जब तक पहले का खाया हुआ भोजन पच नहीं जाता, जब तक आपको अगला भोजन नहीं करना। जो हितकर भोजन हो उसे मात्रा के अनुसार खाएँ, ना अधिक कम ना अधिक ज़्यादा। मूत्र पुरीष के वेगों को बलपूर्वक ना उगाड़ें। ऐसा लेटरिन को ये नहीं प्रेशर कर लगा रहे हैं, जान के जानबूझ के दवा बना रहे हैं, नहीं। और अगर आ रही है तो उसी भी किसी भी मलमूत्र को रोके ना। पहले सबसे पहले अगर कोई भी वेग आ रहा है तो उस वेग को रोके नहीं। आगे हम पढ़ेंगे भी ये क्या कहते हैं, किस किन वेगों को रोकना चाहिए, किन वेगों को नहीं रोकना चाहिए। तो मलमूत्र का जो वेग होता है इसको हमें नहीं रोकना चाहिए। क्यों? क्योंकि इनसे रोगों की उत्पत्ति हो सकती है। अगर नहीं आ रहा तो इनकी वेगों को दबाव बनाकर उभाड़े नहीं, और अगर आ रहा है तो इनको दबाए नहीं, ठीक है। इसके बाद साथ ही यदि किसी प्रकार का साध्य रोग हो तो उसकी चिकित्सा कर लें, यानी कि अगर आपको पहले खांसी जुकाम हो रहा है तो सबसे पहले उनकी चिकित्सा कर लें, फिर खाना खाएं, ठीक है। सबसे अब हमें खाना खाने का तरीका पता चल गया, कब खाना है, नहाने धोने के बाद खाना है। नहाने धोने के बाद कब खाना है, जब पहले का खाना पच गया हो और इच्छा हो तब उसको मात्रा अनुसार, ना ज़्यादा कम ना ज़्यादा ज़्यादा, हिसाब से लेना है, ठीक है। अब इसके बाद सुख का साधन धर्म। अब देखिए, हर किसी को हमने पहले चैप्टर में पढ़ा धर्म अर्थ सुख साधनम, ये सब मतलब हमने क्या, इसका क्या मतलब निकला, यानी कि धर्म, धर्म अर्थ और सुख, इनका साधन क्या है? आयु है। इनका साधन क्या है? आयु है। और सुख का साधन क्या है? धर्म है।
अर्थात सभी प्राणी चाहते हैं कि हमें सुख मिले, अतएव उनकी कार्य करने की लगन सुख पाने के लिए होती है। हम कोई भी कार्य करते हैं तो हमारी चेष्टा क्या होती है कि हमें इससे सुख की प्राप्ति हो, हमें इससे आनंद की प्राप्ति हो, और सुख की प्राप्ति धर्म के बिना नहीं होती। अगर किसी को भी सुख की प्राप्ति करनी है, अगर वो धर्म विरुद्ध है तो उसको सुख की प्राप्ति नहीं हो सकती। अतः सभी को धर्म का पालन करना चाहिए, ठीक है। अब पाप कर्मों का नित्याग, अगर आपको धर्म का पालन करना है तो सभी पाप कर्मों का त्याग करना पड़ेगा। अब देखिए नीचे दस प्रकार के पाप कर्म दिए गए हैं। देखिए पाप कर्म मानसिक और शारीरिक दोनों के बारे मतलब क्या कहते हैं बोलकर भी किए जा सकते हैं और क्या कहते हैं शरीर द्वारा भी किए जा सकते हैं, ठीक है। तो देखते हैं सबसे पहले हिंसा, नंबर टू चोरी, नंबर थ्री अन्यथा काम, अन्यथा का मतलब अनयूजुअल सेक्सुअल एक्टिविटी, ये क्या है, शारीरिक दुष्कर्म है। इसके अलावा फोर्थ चुगलखोरी, चुगली करना, इसकी बात उससे करना, उसकी बात इससे करना। नंबर फाइव अप्रिय वचन, ऐसे वचन कटु वचन जिसके कारण दूसरे को दुख पहुंचे। सिक्स्थ पॉइंट झूठी बात, झूठ बोलना। नंबर सेवन कभी कुछ कभी कुछ कहना, यानी कि दोगलापन, अपनी बात पर स्थिर ना रहना। नंबर एट किसी को मार डालने की योजना। नंबर नाइन दूसरे की संपत्ति को हड़पने की इच्छा। नंबर टेन नास्तिक, ना, नास्तिकता, अर्थात किसी भी कहते हैं ना कि मुझे भगवान भगवान किसी में विश्वास नहीं है, ये सब क्या है नास्तिकता, ये सब क्या है धर्म विरुद्ध हरकतें हैं। ये दस कौन कौन सी, हिंसा, चोरी, अन्यथा कर्म, चुगलखोरी, अप्रिय वचन, झूठी बात, दोगलापन, किसी को मार डालने की योजना, दूसरे की संपत्ति को हड़पना, नास्तिकता, ये क्या है धर्म विरुद्ध चीज़ें हैं। इनका त्याग करोगे तभी सुख की प्राप्ति हो सकती है। अनुकूल व्यवहार निर्देश, अब आपको दूसरों के साथ कैसे व्यवहार करना चाहिए आयुर्वेद में ये तक बताया गया। आप ये ये सोचिए क्या किसी शास्त्र में या किसी ऐसे किसी मेडिकल में, होम्यो होम्यो में या किसी में भी, अन्यथा किसी का नाम नहीं ले रहा मैं, किसी में भी ये सब बताया गया है क्या कि दूसरे लोगों के साथ मिलकर कैसे बिहेव करना चाहिए, क्या खाना चाहिए, कब स्नान करना चाहिए, नहीं बताया गया। ये सिर्फ आयुर्वेद में बताया गया है। तो इन बातों को फॉलो करिए। जिसकी कोई आजीविका नहीं है, जो रोग तथा शोक से पीड़ित है, उसके साथ अपनी शारीरिक एवं आर्थिक शक्ति के अनुरूप उचित व्यवहार करें, अर्थात उचित व्यवहार करें, उनकी आजीविकाओं को आर्थिक सहायता, रोगियों को चिकित्सा आदि की सहायता तथा शोक पीड़ितों को उचित आश्वासन देकर अनुकूल व्यवहार करें। अर्थात कोई परेशान है, उसका कोई घर वाला परेशान है, तो उसकी जैसी सहायता हो, तन मन धन वैसी सहायता करें। अगर आप चिकित्सक हैं तो रोगी की चिकित्सा करें, ये आपका धर्म भी है और ये आपका अनुकूल व्यवहार भी है। रोगी के साथ प्रेम पूर्वक वार्तालाप करें। अब आगे समदृष्टि का निर्देश, यानी कि सबको इस दृष्टि, इस सृष्टि पे जितने भी प्राणी हैं सबको एक दृष्टि से देखना चाहिए, चाहे वो चींटी हो चाहे वो हाथी हो, सब क्या है एक समान है। सभी प्राणियों को अपने समान समझें, भले ही कीड़े मकोड़े चींटियां ही क्यों ना हो, अर्थात किसी को शूद्र अर्थात छोटा ना समझें, उन्हें कष्ट ना पहुंचाएं, उन पर दया करें। क्यों? क्योंकि सभी परमपिता ईश्वर की देन है और सभी उनकी बनाई हुई शिल्प हस्तकलाएं हैं।
सम्मान करने का निर्देश, देवता, गाय, ब्राह्मण, वृद्ध, वैद्य और निरप यानी कि राजा तथा अतिथि, इनकी पूजा करें, अर्थात इन्हें उचित सम्मान दें एवं इनका सत्कार करें। ठीक है, ये याद कर लेना इंपॉर्टेंट है। अन्य निषिद्ध कर्म क्या क्या नहीं करना चाहिए। निम्न बातों का त्याग करें, उल्टी दिशा की वायु को ना लें, सामने की धूप का सेवन ना करें, धूल का सेवन ना करें, तेज कठोर वायु इनको अपने आप को बचाएं, शरीर को विषम स्थिति में रखकर छींकें नहीं, डकार वगैरह काश, नींद ले या भोजन और मैथुन ना करें, नदी के किनारे वृक्ष की छाया का आश्रय ना लें, राजा जिससे द्वेष रखता हो ऐसे आदमी के साथ दोस्ती ना करें, हिंसक पशु सांप आदि सींग वाले भैंस आदि गाय बछड़े से बचें, अपने कुल विप आदि से हीन अनार्थ साधु आदि निपुण जो बारीकी छानते हों उनकी सेवा ना करें। ये सब आपको याद कर लेने हैं, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स, बस सेकंड चैप्टर में तो इतना ही है। मेनली इंपॉर्टेंट चीज़ें हमने काफ़ी पढ़ी, ब्रह्म मुहूर्त में जागना, स्नान विधि बहुत इंपॉर्टेंट है, अभ्यंग बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सब आपको याद होना चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो सेकंड चैप्टर में यही सब था। तो थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं अब नई वीडियो के साथ अगले लेक्चर में। तब तक टेक केयर, घर में रहें, मस्त रहें, स्वस्थ रहें और व्यस्त रहें, पढ़ते रहें कुछ ना कुछ, ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू.